Hi friends, Rajesh here from Technobuzz dot net. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Android ten ColtOS ROM for Redmi Note eight, जिसको आज हम अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर रखा है। ये इनिशियल बिल्ड है और इस टाइम पे आपको इसके अंदर ज़्यादा फीचर्स तो नहीं देखने को मिलते हैं, बट ओवरऑल देखा जाए तो रोम जो है परफेक्टली आपके Redmi Note eight पे काम करता हुआ नजर आ रहा है। Thanks to the developer Nashish, जिन्होंने इस रोम को क्रिएट किया है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ सकें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि देख पा रहे हैं, ये है Redmi Note eight और आज इसके अंदर जो रोम हम रन कर रहे हैं वो है ColtOS, जो कि Android ten के ऊपर बेस्ड है। तो ये इसका अबाउट फ़ोन पेज है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सिक्योरिटी पैच लेवल जो है आपको इसके अंदर जनवरी फर्स्ट टू थाउजेंड ट्वेंटी का देखने को मिलता है। लेटेस्ट Android ten के अपडेट के साथ आपको देखने को मिलता है और ColtOS version जो है आपको फाइव पॉइंट फाइव इसके अंदर देखने को मिलता है। ओवरऑल लुक देखा जाए तो पूरा आपको गूगल पिक्सल फोर जैसा ही देखने को मिलता है। इसके अंदर आपको कुछ नीचे डॉक आइकन्स, आपको ऊपर आपकी डेट एंड डे का विजेट्स देखने को मिल जाता है। क्विक सेटिंग्स पैनल आपको कुछ इस तरीके का आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर आप इनके एसेंस कलर को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि स्टार्टिंग में ही आपने देखा, आपको इसके अंदर Edge Lighting एनिमेशन यानी नोटिफिकेशन आने पे आपको Edge Lighting की भी नोटिफिकेशन आपको यहाँ इसमें देखने को मिल जाते हैं। अगर आप होम स्क्रीन पे थोड़ी देर टैप करते हैं तो आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, setting, widgets and style and wallpaper. Style and wallpaper में जाके आप स्टाइल्स में जाके अपने छोटे मोटे चेंजेस कर सकते हैं, क्लॉक को सेटअप कर सकते हैं, कौन सी आपको क्लॉक चाहिए, जो भी आपको क्लॉक चाहिए उसको आप यहाँ पे सेटअप करके अप्लाई कर सकते हैं। और वॉलपेपर्स में जाके आपको कुछ अपने वॉलपेपर्स भी यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अब बात करते हैं कॉलिंग के, तो वोल्ट का फीचर परफेक्टली इसमें काम कर रहा है। मैं आपको एक कॉल कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। वन नाइन एट जो कि जियो का कस्टमर केयर नंबर है। तो ये देखिए कॉल जो है हमारी ऑलरेडी हमने डायल कर दी है और कॉल हमारी कनेक्ट भी हो चुकी है। स्पीकर पे आप देख पा रहे होंगे कि कॉल जो है सक्सेसफुली इसके साथ आपको कनेक्ट देखने को मिलती है। कैमरा जो आपको इसके अंदर डिफॉल्ट ही मिलता है, बट उसके अंदर आपको कोई भी एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को नहीं मिलते हैं। But Google Gcam seven point two perfectly इस रोम पे काम कर रहा है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये Google Camera seven point two है, जिसमें आपको portrait mode, night sight mode with astrophotography, ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो Gcam seven point two जो है इसके अंदर परफेक्टली काम कर रहा है। अब चलते हैं सेटिंग्स पैनल में। सेटिंग्स पैनल में भी हम कुछ और चीज़ों को चेकआउट कर लेते हैं। सेटिंग्स पैनल जो है पूरा आपको लेटेस्ट Android ten का ही देखने को मिलता है। सबसे ऊपर आपको नेटवर्क है, इंटरनेट, जिसमें आप अपने सिम्स और वाईफाई को सेटअप करते हैं। उसके बाद कनेक्टेड डिवाइसेस मिलता है आपको, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन, और फोर्थ नंबर पे आपको ऑप्शन मिलता है कोल्ट एनिग्मा, जिसके अंदर आपको इस ओएस के कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं। नीचे आपको कुछ टैब्स मिल जाते हैं, जैसे status bar, buttons, lock screen, system and about. तो स्टेटस बार में जो कुछ ऑप्शन मिलते हैं, जैसे स्टेटस बार में आपको क्या क्या चीज़ चाहिए, नेटवर्क ट्रैफिक चाहिए, स्टेटस बार के आइटम्स में कौन से आपको एनेबल डिसेबल करने हैं, उनको आप कर सकते हैं। वोल्ट का आइकन चाहिए कि नहीं, वो आपको ऑप्शन मिल जाता है। करियर लेवल का ऑप्शन इसके अंदर आप देख पाते हैं। क्लॉक की सेटिंग्स देख पाते हैं। आपको लेफ्ट में चाहिए, सेंटर में चाहिए, राइट में चाहिए, जिस तरीके से भी चाहिए आप उसको यहाँ पे इजीली मैनेज कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप देख पा रहे हैं। और इसके फॉन्ट साइज़ को भी आप यहाँ पे इजीली कम ज़्यादा कर सकते हैं। जो भी आपको फॉन्ट साइज़ चाहिए उसको आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं और इसके फॉन्ट्स कलर को भी आप चेंज कर सकते हैं इजीली यहाँ से। और बैटरी स्टाइल्स में जाएँ तो बैटरी स्टाइल्स के अंदर भी आपको स्टाइल्स मिल जाते हैं। आपको बैटरी परसेंटेज कैसे चाहिए, बैटरी स्टाइल्स कौन सा चाहिए, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। उसी के बाद आपको एक और ऑप्शन मिलता है क्विक सेटिंग्स पैनल का, जिसमें आप इसकी जो है ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट को आप मैनेज कर सकते हैं। ये देखिए, मैं ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट को इकतालीस तक लेता हूँ। अब आपको देख पा रहे होंगे क्विक सेटिंग्स पैनल पे आपको एक ट्रांसपेरेंट सा इफेक्ट अपने फ़ोन पे यहाँ पे देखने को मिलता है। उसी तरीके से कुछ और चीज़ें भी आप यहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। सेकंड टैब जो हमको मिलता है वो मिलता है बटन्स का। बटन्स में जाके आप छोटे मोटे बटन्स में चेंजेस कर सकते हैं। वॉल्यूम रॉकर्स में उसके क्या स्टेप्स होने चाहिए उसको आप मैनेज कर लीजिए। नेविगेशन बार आपको चाहिए कि नहीं, वो आपको ऑप्शन मिल जाता है। पावर मेनू में आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए, जैसे reboot, advance reboot, lockdown, screenshot, ये सारी चीज़ें जो है आप पावर के मेनू में ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं पावर के मेनू में हमारे काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो ये चीज़ें आपको पावर मेनू में और जेस्चर्स में आपको ए ओ एस पी के जेस्चर्स मिल जाते हैं, जिसमें आप Android टेन के जेस्चर्स या एंड्रॉइड पाई के जेस्चर्स या आपके नेविगेशन बार को भी आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो मैं अपने फ़ोन के अंदर इस टाइम पे Android टेन के जेस्चर्स यूज़ कर रहा हूँ, जो कि कुछ इस तरीके से काम करते हुए आपको देखने को मिलते हैं। अगर आप स्वाइप अप करते हैं और होल्ड करते हैं तो आपके फ़ोन पे रिसेंट टैब जो है ओपन हो जाता है। आप सिंपली ऐसे ऐप ड्रॉअर को ओपन कर सकते हैं। उसी तरीके से बैक करने के लिए आप राइट या लेफ्ट से स्वाइप भी कर सकते हैं। तो ये चीज़ें भी आपको इसके जेस्चर्स में यहाँ पे देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट बटन जो देखने को मिलता है वो है लॉक स्क्रीन, जिसमें लॉक स्क्रीन डिस्प्ले में आप छोटे मोटे चेंजेस कर सकते हैं, जैसे वेदर, मीडिया कवर आर्ट, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। छोटे मोटी चीज़ें और भी आप यहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। एम्बिएंट डिस्प्ले का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप न्यू नोटिफिकेशन और लिफ्ट टू चेक फ़ोन के लिए इसको इनेबल भी कर सकते हैं। उसी के बाद लॉक स्क्रीन you आई में कुछ चेंजेस कर सकते हैं। क्लॉक की जो फॉन्ट साइज़ है, डेट फॉन्ट साइज़ या ऑनर इन्फो फॉन्ट साइज़, उनको आप चेंज कर सकते हैं। गूगल फॉन्ट्स के जो चेंज करना चाहें आप उनको भी चेंज कर सकते हैं। क्लॉक के फॉन्ट्स को भी यहाँ पे जाके इजीली चेंज कर सकते हैं। अगर हम सिस्टम में चलते हैं तो सिस्टम में आपको नोटिफिकेशन मिल जाते हैं, जिसमें आप एम्बिएंट लाइट का आपको ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप Edge Lighting का भी ऑप्शन यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं और लाइट की ड्यूरेशन को भी यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं और उसके कलर्स को भी आप यहाँ पे इजीली चेंज कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें तो आपको नोटिफिकेशन मिलती हैं। एनिमेशंस में आप छोटे मोटे चेंजेस कर सकते हैं। डेकोरेशंस में जाएँ तो आप एसेंस कलर को भी यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, किस तरीके का एसेंस कलर आपको चाहिए, जो भी आपको चाहिए उसको सेटअप कीजिए और ओके कर दीजिए। तो ये आपको इसमें मिल जाता है। मिसलेनियस में जाए तो कुछ और ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे charging animation, wake locker, alarm blocker, ये कुछ चीज़ें आपको और भी यहाँ पे देखने को मिलती हैं।
अब लास्ट टैब जो हमको मिलता है वो है अबाउट, जिसमें आप इनकी पूरी टीम के बारे में जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो ये सारे तो आपको इसके कोल्ट एनिग्मा के ऑप्शन में देखने को मिलते हैं। बैटरी का पैनल आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है, जिसमें आपको बैटरी सेवर, बैटरी मैनेजर सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। लास्ट फुल चार्ज और screen usage since full charge, ये ऑप्शन भी आप इसके अंदर यहाँ पे देख पा रहे हैं। डिस्प्ले में जाते हैं तो डिस्प्ले में आपको night light, adaptive brightness, style and wallpapers, dark theme को आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम अपने फ़ोन में डार्क थीम यूज़ कर रहे हैं। और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, hide notch, auto rotate options, font size, display size कम ज़्यादा करना चाहें वो कर सकते हैं, फॉन्ट्स को चेंज कर सकते हैं, आइकन शेप वगैरह इन सबको डिस्प्ले में आप चेंज कर पाते हैं। साउंड का पैनल आपको वही लेटेस्ट गूगल पिक्सल फोर का मिलता है, जिसमें आप दोनों सिम्स के ऊपर अलग अलग साउंड्स को यहाँ पे जाके इनेबल कर सकते हैं। स्टोरेज का भी ऑप्शन आप देख ही पा रहे हैं, कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलता है। प्राइवेसी, लोकेशन में ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता है। सिक्योरिटी में जाएं तो सिक्योरिटी में आपको स्क्रीन लॉक मिल जाता है और फिंगरप्रिंट परफेक्टली काम कर रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए फिंगरप्रिंट से हम फ़ोन को अनलॉक करते हैं और हमारा फ़ोन जो है अनलॉक हो जाता है। फेस अनलॉक अभी आपको Android टेन में इस टाइम पे देखने को नहीं मिल पा रहा है, तो मे बी आगे चल के कोई ना कोई अपडेट आए जिसमें आपको फेस अनलॉक भी देखने को मिल सकता है। बाकी अकाउंट्स, एक्सेसिबिलिटी, गूगल सिस्टम, ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर यहाँ पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। ऐप ड्रॉअर में आपको ज़्यादा कुछ ज़्यादा चीज़ें देखने को नहीं मिलती हैं। इसके अंदर सिर्फ आपको आपकी clock, contacts, files, F M radio, ये कुछ ऑप्शंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर हम बेंचमार्क स्कोर की बात करें तो मैं बेंचमार्क स्कोर आपको दिखा देता हूँ कि बेंचमार्क स्कोर क्या मिलता है इस रोम को Redmi Note eight के ऊपर। तो जो बेंचमार्क स्कोर मिला है इसको वो मिलता है one seven four six three two. तो कुछ इस तरह का बेंचमार्क स्कोर आपको इस रोम का आपके Redmi Note eight के ऊपर देखने को मिलता है। रोम इस टाइम पे परफेक्टली काम कर रहा है, आपको छोटे मोटे बग्स जरूर देखने को मिल सकते हैं, बट ओवरऑल देखा जाए तो Android टेन का जो एक्सपीरियंस है काफ़ी स्मूथली इस पर रन करता हुआ नज़र आ रहा है। इस टाइम पे जैसे कि मैंने आपको बताया था ये इनिशियल बिल्ड है, आपको इसके अंदर ज़्यादा फीचर्स देखने को नहीं मिलते हैं, बट आप इसको as a daily driver use करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। आपको क्विक सेटिंग्स पैनल में भी काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे screen cast, dark theme, screenshot, reboot. आप इनको यहाँ पे एडिट जाके इनको मैनेज भी कर सकते हैं कि आपको कौन से बटन्स चाहिए कौन से नहीं चाहिए, वो सारे कुछ ऑप्शंस भी आप इसके अंदर यहाँ पे देख पाते हैं। आप इनको ईजिली ड्रैग भी कर सकते हैं और यहाँ पे जिस तरीके से आप अरेंज करना चाहें वो भी आप इसके अंदर अरेंज कर सकते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो मैंने आपको इसके अंदर डायल पैड दिखा दिया है कि कॉलिंग वोल्ट काम कर रहा है, कैमरा आपको जी कैम सेवन पॉइंट टू इसके अंदर रन करता हुआ दिखता है आपको, और साथ ही साथ मैंने आपको सारे के सारे फीचर्स इसके शो कर दिए हैं। तो अब हम बात करेंगे कि हमने इसको इंस्टॉल कैसे करना है। तो किसी भी Custom ROM को इंस्टॉल करने के लिए आपके फ़ोन का बूटलोडर अनलॉक होना चाहिए और उसके अंदर एक कस्टम रिकवरी इंस्टॉल्ड होनी चाहिए। हम अपने फ़ोन के अंदर जो है पिच ब्लैक की रिकवरी यूज़ कर रहे हैं, उसके थ्रू हम इस रोम को इंस्टॉल करेंगे। तो आपको जो दो फाइलें चाहिए वो चाहिए आपको एक ColtOS की रोम फाइल जो कि आठ सौ चौवालीस एम बी की है, और एक ओपन जी ऐप्स की पिको फाइल जो कि अराउंड पचानवे एम बी की है। इन दोनों फाइलों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहां से आप इनको जाके डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली आप अपने फ़ोन को कस्टम रिकवरी पे बूट करेंगे तो ये ऑप्शन हमको यहीं पे एडवांस रीबूट में देखने को मिल जाता है। तो यहीं से हम डायरेक्टली अपने फ़ोन को कस्टम रिकवरी पे बूट कर लेते हैं। अदरवाइज आप फ़ोन को स्विच ऑफ करके वॉल्यूम अप और पावर के बटन को होल्ड रखेंगे, आपका फ़ोन जो है कुछ ही देर में कस्टम रिकवरी पे बूट करेगा जो आपने इंस्टॉल कर रखी होगी, चाहे वो टी डब्ल्यू आर पी हो, चाहे पिच ब्लैक हो, चाहे ऑरेंज फॉक्स हो। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप पिच ब्लैक रिकवरी को इसके अंदर यूज़ करें। तो ये देखिए अब हमारा फ़ोन जो है पिच ब्लैक रिकवरी के ऊपर ऑलरेडी बूट कर चुका है। तो सबसे पहले क्या करना है, आप अपने फ़ोन का बैकअप ज़रूर ले लीजिएगा क्योंकि आपको इसमें फॉर्मेट डाटा करना पड़ेगा। अब आप वाइप पे जाएंगे, एडवांस वाइप पे जाएंगे, Dalvik cache, cache, system, vendor, data, इन सबको आपने वाइप कर देना है एंड स्वाइप टू वाइप। आप इंटरनल स्टोरेज को वाइप नहीं करेंगे, अदरवाइज आपने जो फाइलें सेव की थी आप उनको भी डिलीट कर देंगे। आप सिंपली इंस्टॉल पे टैप कीजिए, ColtOS की रोम को सिलेक्ट कीजिए and swipe to confirm flash. ये near about one to two minute लेती है फ्लैश होने का, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं ताकि ये फ्लैश हो जाए। उसके बाद हम ओपन जी ऐप्स की फाइल को इंस्टॉल करेंगे ताकि गूगल प्ले स्टोर और गूगल सर्विसेज जो है इस रोम के ऊपर परफेक्टली काम कर सकें। तो हम थोड़ा सा इसका वेट कर लेते हैं कि कम्प्लीटली इंस्टॉल हो जाए। तो ये देखिए फाइनली रोम जो है इंस्टॉल हो गया है। बैक आएंगे इंस्टॉल पे और ओपन जी ऐप्स को सिलेक्ट करेंगे और स्वाइप टू कंफर्म फ्लैश। अब ये गूगल सर्विसेज और गूगल प्ले स्टोर को इस रोम पे इंस्टॉल कर लेगा। तो ये भी थोड़ा सा टाइम लेगा, थोड़ा सा वेट करते हैं इसको भी कंप्लीट होने का। तो फाइनली जी ऐप्स की फाइल भी हमारी फ्लैश हो गई है। अब वापस आएंगे वाइप पे, format data Y E S. अब आपका सारा डाटा डिलीट हो जाएगा, इसलिए मैंने आपको कहा था बैकअप ज़रूर ले लीजिएगा। अब जैसे ही आपका फॉर्मेट डाटा जो है कंप्लीट हो जाता है, आपको सिर्फ एक बार रिबूट सिस्टम करना है और do not install. अब कुछ ही देर में आपकी स्क्रीन के ऊपर ColtOS की बूट स्क्रीन आएगी। That means कि ColtOS को आपने Redmi Note eight के अंदर इंस्टॉल कर लिया। आने वाले दिनों में Redmi Note eight के लिए काफ़ी सारे और भी कस्टम रोम्स आने वाले हैं, तो अगर आप Redmi Note eight के यूज़र हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो ये देखिए कुछ इस तरीके के बूट एनिमेशन आपको अपने फ़ोन के अंदर यहाँ पे देखने को मिलती है। इसके बाद आप सेटअप पेज आएगा, आप अपने वाईफाई, अपनी जीमेल आईडी को सेटअप करेंगे और इस रोम के सभी फीचर्स अपने Redmi Note eight के अंदर एंजॉय कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का रोम और आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.